हेलो व्यूअर्स, मैं हूं गोल्डी और Goldie's Kitchen में आप सभी का बहुत बहुत स्वागत करती हूं।
इस गर्मियों के सीज़न में फिर से मैं लेकर के आई हूँ कच्चे आम का बहुत ही इंटरेस्टिंग सा ड्रिंक। जी फ्रेंड्स, आज मैं आप लोगों के साथ शेयर करने वाली हूँ कच्चे आम का बहुत ही अमेजिंग सा शॉर्ट्स का शॉर्ट्स बनाने के लिए यहाँ पे आप देख सकते हैं मैंने दो आम लिया है। तो ये जो बड़ा वाला आम है ना, ये आपको बारह महीने मिलता है। वो इसलिए क्योंकि ये बिल्कुल भी खट्टा नहीं होता है। बिल्कुल का मतलब क्या है कि ये हल्का सा खट्टा होता है, बहुत ज़्यादा नहीं। तो आप इसे अलग अलग तरीके की recipes ट्राई कर सकते हैं, चाहे वो शॉर्ट्स हो चाहे अचार हो, बहुत कुछ इसे बनता है। तो इसकी रेसिपी देखने के लिए जल्दी से आपको Goldie's Kitchen को सब्सक्राइब करना होगा। और यहाँ पे आप देख सकते हैं ये जो छोटा वाला आम है ना, ये आम बहुत ज़्यादा खट्टे होते हैं जो कि अप्रैल महीने में आने शुरू होते हैं और मई से जून महीने तक आपको मिलेंगे। तो आप इसे अचार बनाइए, पन्ना बनाइए, शॉर्ट्स बनाइए, आप कुछ भी इसे बना करके तैयार कर सकते हैं। तो मैंने आपको दिखाने के लिए यहाँ पे दो आम ले लिया था, लेकिन हम इस्तेमाल करेंगे इस बड़े वाले आम को क्योंकि आज हम शॉर्ट्स बना रहे हैं जो बहुत ज़्यादा टेस्टी होने वाला है। तो चलिए जल्दी से ना मैं इस आम को पील कर लेती हूँ, इस कच्चे आम को अच्छी तरीके से इसका स्किन निकाल लेती हूँ। और इस छोटे वाले कच्चे आम को मैं साइड में रख लेती हूँ क्योंकि इसका इस्तेमाल आज हम नहीं करेंगे, आज हम इस बड़े वाले आम का इस्तेमाल करेंगे। तो ये देखिए मैंने ऊपर का टॉप इसका कट कर लिया है और बहुत ही आसानी से हमें इसे अच्छी तरीके से पील कर लेना है। और ये लीजिए हमने यहाँ पे कच्ची कैरी को अच्छी तरीके से पील कर लिया है, एकदम परफेक्ट कुछ इसी तरीके से पील करना था। जल्दी से ना इस कैरी को मैं कट कर लेती हूँ। और आप देख सकते हैं आम की जो गुठली है ना बहुत ज़्यादा पतली है, तो ये बेस्ट है गाइस क्योंकि इसमें ढेर सारा आपको पल्प मिलेगा। तो चलिए फटाफट से ना इस कैरी को हम कट कर लेते हैं, एकदम परफेक्ट कुछ इसी प्रकार से हमें कट करना है, एकदम बड़े बड़े क्यूब्स में। और ये देखिए आम के पीसेस को हमने अच्छी तरीके से कट कर लिया है, एकदम बड़े बड़े क्यूब्स में हमें इसे कट करना था। तो चलिए जल्दी से इस कच्चे आम को एक बर्तन में मैं ट्रांसफ़र कर लेती हूँ और फटाफट से हम शॉर्ट्स बना करके तैयार कर लेते हैं। कच्चे आम का बहुत ही इंटरेस्टिंग सा शॉर्ट्स बनाने के लिए ना सबसे पहले मैं यहाँ पे एक मिक्सर जार लूँगी। हमने यहाँ पे चटनी वाले मिक्सर जार का इस्तेमाल किया है और आप देख सकते हैं ना सारे इंग्रेडिएंट्स हमारे एकदम अच्छी तरीके से तैयार है। तो सबसे पहले इस मिक्सर जार में मैं ऐड करूँगी क्यूब्स में कटा हुआ कच्चा आम। और अब मैं इसमें ऐड करूंगी गर्मियों में तरोताज़ा करने वाला पत्ता पुदीना, एकदम परफेक्ट। हमने अब इसे पुदीना के पत्ते लिए हैं, डंठल का इस्तेमाल नहीं करना है। पुदीना के पत्ते डालने के बाद अब मैं इसमें ऐड करने वाली हूँ मिश्री। हमने यहाँ पे लगभग तीन से चार बड़े चम्मच के करीब मिश्री का इस्तेमाल किया है। मिश्री आपको इस तरीके से मिलेगी, मार्केट में बहुत ही आसानी से मिल जाएगी। और आपको ना बड़े बड़े वाले पत्थर भी मिल सकते हैं चीनी के, तो आप उसका इस्तेमाल भी कर सकते हैं या फिर आप नॉर्मल वाले शुगर का इस्तेमाल भी कर सकते हैं। तो मैं इसमें पूरा मिश्री ऐड करूँगी। मैंने यहाँ पे बहुत ज़्यादा छोटा वाला मिक्सर जार ले लिया है, अगर आपके पास इसे बड़ा वाला हो तो आप उसका इस्तेमाल करिएगा। अब इस शॉर्ट्स को और ज़्यादा टेस्टफुल बनाने के लिए मैंने यहाँ पे थोड़ा सा अदरक ले लिया है, जिसे छोटे छोटे क्यूब्स में कट कर लिया है, तो इसे भी मैं इसमें ऐड करूँगी। और अब मैं इसमें ऐड करूँगी स्वाद के अनुसार नॉर्मल सा नमक। आप यहाँ पे काला नमक, सेंधा नमक का इस्तेमाल भी कर सकते हैं।
हल्का सा नमक ऐड करने के बाद अब मैं इसमें ऐड करूँगी मिर्ची। हमने यहाँ पे हल्की तीखी वाली मिर्च का इस्तेमाल किया है तो दो मिर्च मैं इसमें तोड़ करके ऐड करूँगी। ये जो शॉर्ट्स है ना, बहुत ज़्यादा टेस्टी होता है गाइस। मुझे भी लगा था कि मिर्च और मसाला डालने से ना बिल्कुल अच्छा नहीं होगा, लेकिन ऐसा ऐसा बिल्कुल भी नहीं है। पीने में बहुत ज़्यादा इंटरेस्टिंग। और अब मैं इसमें ऐड करूँगी थोड़ा सा लेमन जूस। वैसे तो आम खट्टा ही है, बट थोड़ा सा लेमन जूस डालने से ना ये जो पुदीना के पत्ते वगैरह हैं वो बिल्कुल भी ब्लैक नहीं होंगे। तो इसमें मैं आधा या एक नींबू ऐड करूँगी, जो उसके बीज है ना मैं उसे निकाल लेती हूँ, एकदम परफेक्ट। और अब मैं इसमें ऐड करूँगी दो आइस क्यूब्स। आइस क्यूब्स डाल करके अब मुझे मिक्सर जार का ढक्कन बंद करके इसे अच्छी तरीके से ग्राइंड कर लेना है। तो चलिए जल्दी से हम इसे ब्लेंड कर लेते हैं। और ये देखिए मैंने इसे अच्छी तरीके से ग्राइंड कर लिया है, एकदम परफेक्ट प्यूरी फॉर्म में बदल गया है, ये देखिए। तो अब मैं इसे थोड़ा सा और चटपटा बनाऊंगी, तो मैं इसमें ऐड करूंगी चाट मसाला हाफ अ टी स्पून के करीब। और अब मैं इसमें ऐड करूंगी भुना हुआ जीरा पाउडर हाफ अ टी स्पून के करीब, काली मिर्च पाउडर ऐड करेंगे वन फोर टी स्पून के करीब। और फिर से मैं मिक्सर जार का ढक्कन बंद करके इन्हें अच्छी तरीके से ग्राइंड कर लूँगी। और ये लीजिए मैंने इसे अच्छी तरीके से ग्राइंड कर लिया है। तो चलिए अब हम जल्दी से ना इंस्टेंट वाला शॉट बना करके तैयार कर सकते हैं, या फिर आप इसे इंस्टेंट पन्ना भी कह सकते हैं। ये देखिए एकदम परफेक्ट इस तरीके से प्यूरी बन करके तैयार होना चाहिए। तो अब बारी है शॉर्ट्स बनाने की। शॉर्ट्स बनाने के लिए सबसे पहले ग्लास को हमें हल्का सा डेकोरेट कर देना है। तो उसके लिए हमने यहाँ पे एक बोल में डाल दिया है नमक और हमने यहाँ पे कश्मीरी मिर्च डाला है। दोनों ही चीज़ों को हमें अच्छी तरीके से मिक्स कर लेना है। ये देखिए एकदम परफेक्ट। तो चलिए जल्दी से मैं आपको ग्लास दिखा देती हूँ। तो मैंने यहाँ पे दो ग्लास लिया है, एक लिया है शॉर्ट और एक लिया है लॉन्ग। अब मैं आपको बताती हूँ कि ये शॉर्ट्स बनेगा कैसे। तो हमने यहाँ पे जो छोटा वाला ग्लास लिया है ना शॉर्ट्स, इसमें हमें कच्चे आम की प्यूरी डालनी है। और सबसे पहले मैं क्या करूँगी, इस ग्लास को करूँगी अच्छी तरीके से थोड़ा सा डेकोरेट या गार्निश भी कह सकते हैं। तो मैं इस बड़े वाले ग्लास के चारों तरफ नींबू इस तरीके से लगा दूंगी और सा, और साथ ही में ये जो छोटा वाला शॉर्ट्स वाला ग्लास है ना, इसके ऊपर भी चारों तरफ हम नींबू का रस लगा देंगे। और अब मैं आपको बताती हूँ इसे कैसे हमें डेकोरेट करना है। तो हम, हमने यहाँ पे जो नमक और मिर्च का मसाला रखा है ना, ये देखिए इस तरीके से हमें चारों तरफ लगा लेना है एकदम परफेक्ट। तो इसी तरीके से बड़े वाले ग्लास को भी हम अच्छी तरीके से सजा लेंगे। और ये लीजिए एकदम परफेक्टली बड़े वाले ग्लास को भी हमने अच्छी तरीके से डेकोरेट कर दिया है। तो अब हम जल्दी से ना ठंडा ठंडा शॉर्ट्स बना करके तैयार कर लेते हैं। तो सबसे पहले इस शॉर्ट वाले ग्लास में मैं तैयार की कच्चे आम की प्यूरी डालूंगी। ये देखिए एकदम परफेक्ट। और अब इस बड़े वाले ग्लास में हमें ऐड करना है सोडा। तो यहाँ पर मैंने नॉर्मल वाला सोडा ले लिया है, आप यहाँ पे स्ट्रॉन्ग वाले सोडे का इस्तेमाल भी कर सकते हैं, ये थोड़ा सा ज़्यादा पावर वाला है। तो चलिए जल्दी से हम इसमें सोडा ऐड कर देते हैं। बहुत ज़्यादा ग्लास को हमें फिल नहीं करना है, आधा ही हम फिल करेंगे। तो ग्लास को हमने यहाँ पे आधे ज़्यादा फिल कर दिया है और अब मैं इसमें डालने वाली हूँ हमारी शॉर्ट्स वाली ग्लास। ये देखिए गाइस, बहुत ध्यान से डालना है क्योंकि अगर आपने सोडा इसमें ज़्यादा डाल देंगे ना तो ये बाहर भी गिर सकता है। तो अब मैंने यहाँ पे लिया है रिस्क और अब मैं इसे डाल देती हूँ।
और ये देखिए गाइस, आखिरकार जो हमारा सोडा है वो बाहर आ ही गया है। कोई बात नहीं। तो पहला तरीका आपने देखा कि किस तरीके से आप कच्चे कैरी का शॉट बना सकते हैं। तो अब मैं आपको दूसरा तरीका भी बता देती हूँ। तो आप क्या कर सकते हैं, जो कच्ची कैरी का प्यूरी है ना, पहले से ही आप ग्लास में डाल सकते हैं और अब आप उसमें आराम से धीरे धीरे सोडा मिक्स करते जाइए। ये देखिए एकदम परफेक्ट। इससे क्या होगा ना, ये बिल्कुल भी नहीं गिरेगा। ये देखिए एकदम परफेक्ट। और इसे अच्छी तरीके से मिक्स कर लेना है। और अब मैं इसे थोड़ा सा गार्निश कर दूंगी पुदीना के पत्तों के साथ और थोड़ा सा कच्ची कैरी के साथ। सो फाइनली लीजिए हमारा कच्ची कैरी का बहुत ही इंटरेस्टिंग सा शॉर्ट्स बन करके तैयार हो गया है। तो आप इसे शरबत कहिए या फिर आप इंस्टेंट पन्ना कहिए गाइस, पीने में तो बहुत ज़्यादा रिफ्रेशिंग है। तो इस गर्मियों के सीज़न में आप इस रेसिपी को ज़रूर ट्राई करिए और गाइस कमेंट सेक्शन में मुझे लिख करके बताइए कि आपको रेसिपी कैसी लगी। तो इस गर्मियों के सीज़न में आज मैं आप लोगों के साथ शेयर करने वाली हूँ बहुत ही इंटरेस्टिंग सी आम के अचार की रेसिपी। जी फ्रेंड्स, आज मैं बनाने वाली हूँ पाँच से दस मिनट में बनने वाला बहुत ही इंटरेस्टिंग सा अचार, जिसे आप महीनों तक फटाफट बना करके खा भी सकते हैं और आप इसे लंबे समय तक के लिए स्टोर करके भी रख सकते हैं, बिल्कुल ख़राब नहीं होगा गाइस। तो गाइस इस वीडियो को देखने के लिए ना आप स्टार्टिंग से एंड तक ज़रूर देखिएगा, क्योंकि आज का हमारे वीडियो बहुत ज़्यादा इंटरेस्टिंग होने वाला है। कुछ टिप्स और ट्रिक्स मैं बताऊंगी अचार बनाने के लिए और साथ ही में गाइस आप इसे कैसे स्टोर करेंगे ये भी आपको मैं बताऊंगी कि किस तरीके से क्या हमें इसमें ऐड करना है। तो गाइस आप इस वीडियो को स्टार्टिंग से एंड तक ज़रूर देखना, क्योंकि जो हमारे बिगनर्स और बैचलर्स है ना उनके लिए तो बहुत ही इंटरेस्टिंग रेसिपी है। तो आइए शुरू कर लेते हैं। इंस्टेंट आम का अचार बनाने के लिए यहाँ आप देख सकते हैं मैंने ले लिया है तीन कैरी कच्ची वाली और कुछ इस तरीके से आप कैरी ले सकते हैं। आप चाहें तो जो बहुत ज़्यादा खट्टा होता है ना उस कैरी का इस्तेमाल भी कर सकते हैं, बट जो रेगुलर बेसिस पे अचार खाते हैं ना उनके लिए बहुत बेस्ट होता है, क्योंकि ये बहुत ज़्यादा खट्टा नहीं होता है और इस आम से बहुत अच्छा इंस्टेंट अचार बन करके तैयार होता है। और जो बैचलर्स है, बिगनर्स है, उनके लिए आज की रेसिपी बहुत ज़्यादा खास है, क्योंकि आज का अचार इंस्टेंट होगा, झटपट बन करके तैयार होगा और आम भी हमने ऐसा लिया है जो आपको बारह महीने बहुत ही आसानी से मिल जाएगा। और अगर आप इस अचार को बहुत ज़्यादा खट्टा बनाना चाहते हैं तो आप इस सीज़न यानी कि मई जून में मिलने वाले आम का इस्तेमाल करिएगा, इससे भी बहुत ही अच्छे अचार बन करके तैयार होते हैं। तो चलिए मैं आपको बताती हूँ कि इस आम से हम कैसे अचार बनाएंगे। तो सबसे पहले मुझे पीलर के थ्रू इन्हें अच्छी तरीके से पील करना है। आप चाहें तो इसे डायरेक्टली छिलके के साथ भी बना सकते हैं, बट जब भी मैं इस तरीके से इंस्टेंट वाला अचार बनाती हूँ ना तो छिलके का इस्तेमाल मैं नहीं करती, उसे निकाल देती हूँ। तो चलिए मैं इसे अच्छी तरीके से पील कर लेती हूँ। तो सबसे पहले मैं टॉप को कट करूँगी और इन्हें अच्छी तरीके से पील कर लूँगी। आपने इस तरीके के आम का जब भी इस्तेमाल किया होगा आपने देखा होगा कि ये आम का जो छिलका है काफ़ी पतला होता है और मई जून वाला जो आम होता है ना उसका छिलका काफ़ी मोटा होता है। और गाइस अगर आप कच्चे आम से और भी न्यू न्यू recipes देखना चाहते हैं ना तो जल्दी से कमेंट सेक्शन में लिख करके बताइए।
और आप देख सकते हैं कि एक आम का स्किन मैंने अच्छी तरीके से निकाल लिया है तो इसी तरीके से सारे आम का स्किन निकाल लेना है। सो फाइनली आप देख सकते हैं कि मैंने यहाँ पे पूरे आम का स्किन अच्छी तरीके से निकाल लिया है और मैंने तो आम का स्किन निकाला ही है। अब आप क्या कर सकते हैं, इस आम के स्किन से ना बहुत ही अलग अलग तरीके का यूज़ कर सकते हैं। जी फ्रेंड्स, अगर आप इसकी रेसिपी देखना चाहते हैं ना तो मुझे जल्दी से कमेंट सेक्शन में लिख करके बताइए। तो चलिए जल्दी से मैं इंस्टेंट वाला अचार बना लेती हूँ। इंस्टेंट आम का अचार बनाने के लिए मैं सबसे पहले आम को अच्छी तरीके से कट करूँगी। तो यहाँ पर ना मैं इसके बीज को निकाल देती हूँ, इसकी गुठली को। उसके बाद मैं आपको बताऊँगी कि हमें इसे कैसे कट करना है। जो इस आम की गुठली होती है ना, बहुत ज़्यादा पतली होती है। ये देखिए गाइस, है ना बहुत ज़्यादा पतली। तो चलिए अब मैं इस आम को छोटे छोटे क्यूब्स में कट करूँगी। आप चाहें तो इस आम को लंबे पीसेस में कट कर सकते हैं छोटे छोटे क्यूब्स में कट कर सकते हैं, बट मैं इसे छोटा ही पीस रखूँगी। आप देख सकते हैं मैंने यहाँ पर इसे बहुत ज़्यादा छोटे क्यूब्स में रखा है, एकदम परफेक्ट। इसी तरीके से मुझे कट करना है। तो इसी तरीके से मैं सारे आम को अच्छी तरीके से कट कर लूँगी। और ये लीजिए, मैंने यहाँ पे सारे आम को बहुत ही अच्छी तरीके से छोटे छोटे क्यूब्स में कट कर लिया है। तो आप चाहें तो इसे थोड़े बड़े पीसेस में भी कट कर सकते हैं, बट मैं इंस्टेंट वाला अचार जब भी बनाती हूँ तो इसी तरीके से कट करती हूँ। तो चलिए मैं आपको इसके बेसिक मसाले भी दिखा देती हूँ। तो हम इसमें कौन से बेसिक मसाले डालेंगे जिससे कि हमारा अचार क्विकली और इंस्टेंट बन करके तैयार होगा। तो मसालों को भी किस तरीके से हमें भूनना है इंस्टेंट तरीके से, वो भी मैं आपको बताऊंगी। तो मैंने यहाँ पे ले लिया एक छोटा सा मिक्सर जार और अब इस मिक्सर जार में मुझे ऐड करना है सूखे हुए मसाले। सूखे मसाले में मैंने यहाँ पे लिया है दो बड़े चम्मच के करीब धनिया, साबुत धनिया। इसी के साथ साथ मैं इसमें ऐड करूँगी एक छोटा चम्मच के करीब ज़ीरा। हमें इन मसालों को हल्का सा दरदरा पीसना है, ये भी इंस्टेंट तरीका है गाइस। और अब मैं इसमें ऐड करूँगी दो बड़े चम्मच के करीब सौंफ। सौंफ डालने से इसका टेस्ट बहुत ज़्यादा अच्छा आता है। और इसी के साथ साथ मुझे इसमें ऐड करना है मेथी दाना। तो मेथी भी मैं आपको बता दूं, जो कुछ इस तरीके से जो मेथी होती है ना, उसे मैं ग्राइंड करके मैंने पहले से ही रख लिया था, उसके करीब बहुत ज़्यादा नहीं। तो अब मैं इन सभी चीज़ों को हल्का सा दरदरा पीस करके तैयार करूँगी। तो मिक्सर जार का ढक्कन मैंने बंद कर दिया है और इसे दरदरा ग्राइंड करके रेडी कर लेती हूँ। और ये लीजिए, मैंने इसे हल्का सा दरदरा पीस करके तैयार कर लिया है। ये देखिए, कुछ इस तरीके से मसाले को मैं दरदरा पीसना था। तो चलिए जल्दी से अचार का मसाला भी बना लेते हैं। अचार का मसाला बनाने के लिए मैंने यहाँ पे ले लिया है एक नॉनस्टिक पैन। आप चाहें तो एल्युमिनियम की कढ़ाई का इस्तेमाल कर लीजिए या जो स्टील की होगी उसका इस्तेमाल भी कर सकते हैं। और अब इस कढ़ाई में मैं ऐड करूँगी मस्टर्ड ऑयल। जब भी आप अचार बनाइए कोशिश करिए मस्टर्ड ऑयल यानी सरसों के तेल का इस्तेमाल करिए। तो मैं इसमें लगभग चार से पाँच बड़े चम्मच के करीब सरसों का तेल ऐड करूँगी। और अब इस गरम ऑयल में मैं सबसे पहले ऐड करने वाली हूँ हींग। तो हींग यहाँ पे आप किसी ब्रांड का यूज़ कर सकते हैं। तो लगभग एक चौथाई चम्मच के करीब हमें हींग ऐड कर देना है इसमें। हींग डालने के बाद अब मैं इसमें ऐड करूँगी हमारे ग्राइंड किए हुए मसाले जो हमने दरदरे पीस करके तैयार किए थे। इसी के साथ साथ हम इसमें ऐड करेंगे कलौंजी एक छोटा चम्मच के करीब। इससे टेस्ट बहुत अच्छा आता है, इसे अनियन सीड्स कहते हैं। साथ ही हम इसमें ऐड करेंगे अजवाइन एक छोटा चम्मच के करीब।
और अब मैं इसमें ऐड करूँगी सरसों के दाल। सरसों के दाल जो सरसों को छील करके उसका स्किन निकाल दिया जाता है और उसे दो टुकड़ों में डिवाइड कर दिया जाता है, उसे सरसों के दाल कहते हैं। तो लगभग एक से दो बड़े चम्मच के करीब हम यहाँ पे सरसों के दाल का इस्तेमाल करेंगे। तो अब मैं इन मसालों को अच्छी तरीके से भूनूँगी। अच्छी तरीके से भूनने का मतलब ये है कि ऑयल अच्छे से गर्म है तो यहाँ पे लो फ्लेम पे मैं इसे सिर्फ तीस सेकेंड के लिए अच्छे से भूनना है ताकि जो मसाले हैं वो हल्के से भून जाए और फ्लेम को हमें ऑफ़ कर देना है। फ्लेम ऑफ है, मसाले भी हमारे अच्छी तरीके से भून गए हैं। तो अब मैं इसमें ऐड करूँगी हल्दी पाउडर एक छोटा चम्मच के करीब हल्दी पाउडर ऐड करना है। हल्दी पाउडर डालने के बाद मैं इसमें ऐड करूँगी दो बड़े चम्मच के करीब कश्मीरी लाल मिर्च पाउडर। कश्मीरी लाल मिर्च पाउडर ऐड करने के बाद हम इसमें थोड़ी सी तीखी वाली लाल मिर्च ऐड करेंगे, एक से डेढ़ बड़े चम्मच के करीब। आप अपने टेस्ट के अकॉर्डिंग इसे कम ज़्यादा कर सकते हैं। साथ ही हम इसमें ऐड करेंगे नमक, सादा नमक हम इसमें ऐड कर रहे हैं लगभग दो से तीन चम्मच के करीब। आप यहाँ पे थोड़ा चाहें तो सेंधा नमक या फिर काला नमक का इस्तेमाल भी कर सकते हैं। सभी चीज़ों को हमें अच्छी तरीके से मिक्स करना है। फ्लेम को हमने ऑफ कर दिया है, मसाले भी हल्के से भून चुके हैं। तो इन सभी मसालों को जो हमने पाउडर फॉर्म में डाला है उसे भी हमें अच्छी तरीके से भून लेना है। और जब ये हमारे मसाले और जब हमारे ये मसाले और ऑयल हल्के से ठंडे हो जाएंगे ना, फिर उसके बाद मैं इसमें आम ऐड करूँगी। तो यहाँ आप देख सकते हैं कि मसाले और ऑयल हल्के से ठंडे हो गए हैं। तो अब हम इन्हें सभी चीज़ों को डाल करके मिक्स कर लेते हैं। तो यहाँ पे मैंने ले लिया एक बड़ा सा बोल और इस बोल में मैं ऐड करूँगी हमारे बारीक कटे हुए आम। आम हमने आधा डाला है और अब मैं इस पर डालूँगी हमारे मसाले। आधा मसाला हम ऐड करेंगे, फिर से हम इस पर डालेंगे आम और फिर से हम इस पर डालेंगे मसाले। मसालों को डालने के बाद अब मुझे इन्हें अच्छी तरीके से मिक्स कर लेना है। और आप चाहें तो इसे तुरंत आज से ही खाना शुरू कर सकते हैं, क्योंकि मसाले भी पके हैं, आम भी हमारे हल्के से कच्चे हैं, वो भी धीरे-धीरे पक जाएंगे। और अगर आप इस अचार को एक से दो महीने के लिए चलाना चाहते हैं तो ये हमारे अचार एकदम परफेक्ट है, रेडी है। लेकिन अगर आप इस अचार को सालों साल तक स्टोर करना चाहते हैं ना, तो इसका भी मैं आपको तरीका बताऊंगी। आप क्या कर सकते हैं, इसमें थोड़ी सी चीनी डालना है तो डाल सकते हैं, या फिर आप इसमें थोड़ा सा एप्पल साइडर विनेगर डाल दीजिए, या फिर आप नॉर्मल सफ़ेद सिरका डाल करके इन्हें स्टोर करके रख सकते हैं। और अगर आप ये भी नहीं करना चाहते हैं तो आप क्या करिए, हल्का सा मस्टर्ड ऑयल लीजिए, गरम करिए और अचार के ऊपर टॉप लेवल तक इसे भर करके रख दीजिए। अचार बिल्कुल नहीं ख़राब होगा गाइस। और थोड़ी सी इसे धूप दिखा दीजिए और हमारे अचार है रेडी हो जाएंगे। बिना धूप के भी अचार बहुत अच्छे बनते हैं, लेकिन अगर आप इसे सालों साल तक स्टोर करना चाहते हैं ना तो धूप दिखाना बहुत ज़्यादा ज़रूरी है। तो ये देखिए सभी चीज़ों को हमने अच्छी तरीके से मिक्स कर लिया है, अचार भी रेडी है। तो चलिए आप चाहें ना तो इसे एक बर्नी में भर करके रख सकते हैं, मैं आपको इसे बोल में ट्रांसफ़र करके दिखाती हूँ।
तो लीजिए गाइस, क्विक और इंस्टेंट वाला हमारा 10 मिनट में बनने वाला अचार बन करके तैयार हो। मैं Goldie's Kitchen में बनने जा रहा है बहुत ज़्यादा टेस्टी सी आम की लौंजी। जी फ्रेंड्स, आज मैं आपको इंस्टेंट तरीका बताऊंगी आम की लौंजी बनाने का। गर्मियों में आपने देखा होगा कि छोटी छोटी कैरी आना शुरू हो जाती है, तो आज मैं इन्हीं छोटे छोटे कैरियों से बहुत ज़्यादा टेस्टी सी इंस्टेंट तरीके से लौंजी बनाऊँगी जो बहुत ज़्यादा टेस्टी होगी और आप इन्हें कैसे सालों साल तक स्टोर कर सकते हैं ये भी आपको इस वीडियो में देखने को मिलेगा। क्या करना होगा, इतनी छोटी वाली कैरी लेनी है अम्बिया, और अब मैं इसका स्किन सबसे पहले निकालूंगी। तो मुझे एक नाइफ़ के थ्रू इसका स्किन निकाल लेना है। अगर आपके पास पीलर है तो आप पीलर से भी इसका स्किन निकाल सकते हैं। ये देखिए गाइस, बाहर से एकदम सख्त है और अंदर से इसका कलर देखिए हल्का सा येलोइश है, यानी हल्का सा पीला है। तो कुछ इस तरीके की अम्बिया लेनी है। अगर आपको थोड़ी खट्टी वाली भी अम्बिया मिलती है तो आप उसका इस्तेमाल भी कर सकते हैं खट्टी मीठी लौंजी बनाने के लिए। और ये देखिए, हमने यहाँ पे एक अम्बिया को यानी एक छोटी सी कैरी को अच्छी तरीके से पील कर लिया है। तो आप चाहें तो पूरी तरीके से इसे अच्छे से इसका स्किन निकाल सकते हैं, बट इतना तो चलता ही है गाइस। तो यहाँ पर हमने यहाँ पे एक अम्बिया को अच्छी तरीके से इसका स्किन निकाल लिया है। तो इसी तरीके से मैं सारे अम्बिया का स्किन निकाल लूँगी। सो फाइनली लीजिए, मैंने यहाँ पे छोटी छोटी कैरियों का स्किन निकाल लिया है और आप देख सकते हैं एकदम परफेक्ट इसी तरीके से दिखना चाहिए। तो अब मैं इसे कट करूँगी। तो आप चाहें तो ना इसे थोड़े से पतले पतले पीसेस में भी कट कर सकते हैं, बट मैं इसे थोड़े से मोटे पीसेस में कट करूँगी। आप देख सकते हैं अंदर इसके गुठली है, तो थोड़ा सा प्रॉब्लम हो रहा है इसे कट करने में। ये देखिए कुछ इस प्रकार से मैं इसे कट करूँगी। हल्का सा मोटा ही रखूँगी मैं, ताकि मुझे इसे खाने में भी आसानी हो और सर्व करने में भी। ये देखिए कुछ इस प्रकार से। और जो गुठली में ना थोड़ा सा मैं जो आम का गूदा है ना रहने दूंगी, ताकि मैं इस गुठली को भी पकाऊं तो बहुत ही अच्छे से आप इन्हें खा सकते हैं, स्टोर करके रख सकते हैं। ये देखिए हमने यहाँ पे एक आम को कट कर लिया है, तो इसी तरीके से दूसरे आम को भी कट करेंगे। मैं आपको और भी क्लोज से दिखा देती हूँ। ये देखिए गाइस, अम्बियों का ना कट करने में थोड़ी सी परेशानी आ ही जाती है क्योंकि उसमें गुठलियाँ होती हैं और आपने देखा होगा कि किसी किसी आम में गुठली नहीं होती है, तो आप उससे भी बहुत ज़्यादा टेस्टी सा खट्टी मीठी लौंजी बना सकते हैं और इस वाले आम से भी आपको बहुत ही अच्छी खट्टी मीठी लौंजी बना सकते हैं। तो जो आपको आम पसंद हो ना, आप उस आम का इस्तेमाल करिए लौंजी बनाने के लिए। ये देखिए एकदम परफेक्ट। तो इसी तरीके से सारे आम को मैं कट कर लूँगी। तो ये लीजिए, मैंने यहाँ पे सारी कैरियों को इस तरीके से आप देख सकते हैं ना कट करके तैयार कर लिया। कुछ इस प्रकार से लंबे पीसेस में हमें कट करना था। तो अब हम नेक्स्ट प्रोसेस स्टार्ट करते हैं क्योंकि कैरी हमारी कट चुकी है और अब मैं आपको बता देती हूँ कि मसाले हमारे कैसे होने चाहिए। ले लिया है एक एल्यूमिनियम की कढ़ाई। अगर आप एल्यूमिनियम की कढ़ाई में से नहीं बनाना चाहते हैं तो आप स्टील का बर्तन भी यूज़ कर सकते हैं। और अब मैं इसमें ऐड करने वाली हूँ मस्टर्ड ऑयल, लगभग एक बड़ा चम्मच के करीब हमें इसमें सरसों का तेल ऐड करना है। आप चाहें तो यहाँ पर घी का इस्तेमाल भी कर सकते हैं या फिर आप चाहें तो यहाँ पर रिफाइंड ऑयल का इस्तेमाल भी कर सकते हैं। तो ऑयल को हमें अच्छी तरीके से गर्म कर लेना है। और अब इस गर्म ऑयल में हम ऐड करेंगे मिर्च। तो हम इस मिर्च को अच्छी तरीके से तोड़ लेंगे।
सूखी मिर्च को हमें अच्छी तरीके से तोड़ करके डाल देना है और इसे अच्छी तरीके से भून लेना है। इसी के साथ साथ मैं इसमें ऐड करूँगी ज़ीरा एक छोटा चम्मच के करीब और अब मैं इसमें ऐड कर दूँगी सौंफ लगभग दो बड़े चम्मच के करीब। सौंफ मुझे थोड़ा सा ज़्यादा पसंद है तो इसलिए मैंने यहाँ पे दो चम्मच का इस्तेमाल किया। आप चाहें तो एक चम्मच भी ऐड कर सकते हैं। सभी चीज़ों को हमें हल्का सा भून लेना है और इसी के साथ साथ अब मैं इसमें ऐड करूँगी कलौंजी हाफ अ टीस्पून के करीब। और अब मैं इसमें ऐड करूँगी क्रश किया हुआ थोड़ी सी दालचीनी, इलायची, लौंग और काली मिर्च। तो यहाँ पे आप देख सकते हैं ना, सभी चीज़ों को मैंने हल्का सा भून लिया है और आप इस स्टेज पे चाहें तो थोड़ा सा हींग ऐड कर सकते हैं। तो अब मैं इसमें ऐड करूँगी कटी हुई अम्बिया। अम्बिया डाल करके मुझे अम्बिया को अच्छी तरीके से मिक्स करते हुए लगभग एक से दो मिनट के लिए पकाना है स्लो फ्लेम पे। और अब मैं इसमें थोड़े से बेसिक से सूखे मसाले ऐड करूँगी। तो सबसे पहले मैं इसमें ऐड करूँगी कश्मीरी लाल मिर्च पाउडर एक बड़ा चम्मच के करीब। आप चाहें तो कश्मीरी लाल मिर्च पाउडर को स्किप कर सकते हैं। और इसी के साथ साथ मैं इसमें ऐड करूँगी नमक स्वाद के अनुसार या एक छोटा चम्मच के करीब। आप चाहें तो यहाँ पे थोड़ा सा काला नमक भी ऐड करेंगे ना तो उसका टेस्ट बहुत अच्छा आएगा, बट मेरे पास नहीं था तो मैंने स्किप कर दिया उसे। और अब मैं इसमें ऐड करूँगी हल्दी पाउडर एक चौथाई चम्मच के करीब। सभी चीज़ों को हमें अच्छी तरीके से मिक्स कर लेना है। परफेक्ट। मिक्स करने के बाद अब मैं इसमें ऐड करूँगी एक कप पानी। पानी की क्वांटिटी को आप थोड़ा सा कम ही रखिएगा। पानी डालने के बाद मुझे इसे हल्का सा मिक्स करना है और अब मैं इसमें ऐड करूँगी चीनी। तो मैं इस लौंजी को बनाने के लिए चीनी का इस्तेमाल कर रही हूँ। लगभग एक कप हम इसमें चीनी ऐड करेंगे। आप चाहे तो यहाँ पर मिश्री का इस्तेमाल कर सकते हैं, गुड़ का इस्तेमाल कर सकते हैं। तीनों ही चीज़ों से हमारी लौंजी बहुत ही परफेक्ट बन करके तैयार होगी। तो अब मैं इस चीनी को अच्छी तरीके से घुलने तक और थोड़ा सा एक तार की चाशनी होने तक हमें इसे पकाना है। फ्लेम को हम यहाँ पे मीडियम ही रखेंगे और मीडियम फ्लेम पे लगभग 10 से 12 मिनट के लिए हम इसे अच्छी तरीके से पका लेंगे। अम्बिया की लौंजी बनाते समय एक बात का ध्यान आप ज़रूर रखिएगा, जब भी आप इस तरीके से लौंजी बना रहे हैं ना तो आप बहुत ज़्यादा इसे ओवर कुक मत करना, वरना ये बहुत ज़्यादा सॉफ्ट हो जाएगा और गल जाएगा। तो हमें इसे हल्का सा कच्चा ही रखना है, एकदम हल्का सा, ताकि जब ये ठंडा हो जाए तो पूरी तरीके से पक जाए। तो चलिए अब मैं इसे ढक देती हूँ और ढक करके 10 से 12 मिनट बाद मैं आपको इसे चेक करके दिखाऊंगी। बीच बीच में हम यहाँ पे आम की लौंजी को चेक करते रहेंगे ताकि वो जले नहीं। और ये देखिए अभी भी थोड़ा सा और टाइम लगेगा इसे पकने में, तो दो से तीन मिनट बाद मैं आपको फिर से इसे चेक करके दिखाऊंगी। सो फाइनली लीजिए हमारी आम की लौंजी पक चुकी है, 10 से 12 मिनट हो चुके हैं। और ये देखिए गाइस, बहुत ही बढ़िया तरीके से हमारी आम की लौंजी पकी है। आप देख सकते हैं ना, जो चाशनी है हल्की सी थिक हो गई है, बहुत ही अच्छे से जो आम है वो सॉफ्ट हो गया है, बहुत ज़्यादा सॉफ्ट नहीं हुआ है, जैसा मैंने आपको बताया था उसी तरीके से एकदम परफेक्ट। मैं आपको इसे एकदम पास से दिखाती हूँ। और ये देखिए गाइस, है ना, हल्का हल्का सा आप देख सकते हैं वाइट है वो, इसलिए क्योंकि जब ये ठंडा होगा तो पूरी तरीके से ये पक जाएगा। और ये देखिए इसकी चाशनी, ये देखिए एक तार की चाशनी एकदम परफेक्ट। तो इस स्टेज पे मैं फ्लेम को कर दूंगी ऑफ और इसे मैं ट्रांसफ़र कर लूँगी एक बोल में।
तो लीजिए गाइस, बहुत ज़्यादा टेस्टी सा हमने यहाँ पे आम की लौंजी बना करके तैयार कर लिया है। और आपने देखा कि मैंने यहाँ पे अप्रैल में मिलने वाले जो आम होते हैं उनसे मैंने लौंजी बनाई है। तो ये वाली लौंजी है लगभग एक से दो महीने तक चल जाएगी, लेकिन अगर आप इसे सालों साल तक स्टोर करना चाहते हैं तो आप मई से जून वाले जो आम होते हैं आप उसका इस्तेमाल करिए, उससे बहुत ही बढ़िया लौंजी बनेंगे और आप उन्हें सालों साल तक स्टोर करके भी रख सकते हैं। और ये देखिए गाइस, है ना बहुत ज़्यादा टेस्टी है हमारी आम की लौंजी, जो दिखने में बहुत ज़्यादा टेस्टी है और आपने देखा बनाने में कितना आसान। तो गाइस आप इस लौंजी को सर्व कर सकते हैं पराठा के साथ, आप इसे ब्रेड के साथ भी सर्व कर सकते हैं और आप इसे महीनों तक स्टोर करके भी खा सकते हैं। तो गाइस आप इस रेसिपी को ट्राई करिए और मुझे इसकी पिक्चर इंस्टाग्राम पे टैग कर दीजिए। और गाइस वीडियो अच्छा लगे तो लाइक ज़रूर करिए, मेरे चैनल को सब्सक्राइब करिए, बगल में छोटा सा बेल आइकन को उसे प्रेस करना बिल्कुल ना भूलें ताकि आने वाले मेरे नए अपडेट आप तक सबसे पहले पहुंचे। Thank you friends, keep watching Goldie's Kitchen. Bye bye friends, मैं जल्दी मिलूंगी आपके लिए और भी नई नई इंटरेस्टिंग सी रेसिपी लेकर के। तब तक के लिए मैं इसे इंजॉय करती हूँ और आप देखते रहिए Goldie's Kitchen. Bye bye.